प्याज सभी के घर में अवेलेबल होती है, मेरे घर में भी और आप सभी के घर में भी। प्याज सिर्फ खाने में फ़ायदेमंद नहीं होती है, ये हमारे बालों की ग्रोथ के लिए और बालों की बहुत सारी ऐसी समस्याएँ होती हैं जिनसे निजात पाने के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये आपसे मैं नहीं कह रही हूँ, ये कह रहे हैं हमारे डॉक्टर्स, क्योंकि अभी आप लोग जानते हो मेरी Medicine चल रही है और काफ़ी टाइम से मैं Medicine खा रही हूँ। तो Medicine खाने की वजह से मुझे कुछ प्रॉब्लम्स होने लगी हैं, जैसे कि मेरा hair fall बहुत ज़्यादा होने लगा है, मेरा वेट गेन भी काफ़ी ज़्यादा होने लगा है। तो मैं जब doctor के पास गई थी तो उनसे मैंने ये सारी बातें क्लियर की कि मुझे आपकी Medicine खाने से एक तो वेट गेन काफ़ी हो गया, दूसरा ये है कि मेरा hair fall बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो उन्होंने ही मुझे ये सजेस्ट किया कि आप ये वाली रेमेडी बनाकर अपने बालों में लगाना शुरू करें, इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें नेचुरल होती हैं और इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। वैसे ये सारी चीज़ें मैं खुद भी अपने बालों में लगाती रहती हूँ, लेकिन कुछ टाइम के लिए क्या है, मेरे पास ना तो मुझे टाइम मिल रहा है अपनी केयर करने के लिए, क्योंकि एक तो Medicine खा खा के ना मेरा दिमाग ख़राब हो गया, आपको सच बताऊँ तो। तो देखिए उन्होंने मुझे बोला था कि जो रेड कलर की प्याज आती है ना, रेड कलर की जो प्याज होती है उसे आपको लेना है। उसकी क्वांटिटी आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दो या तीन ले सकते हो। उनका छिलका हटाइए, उसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कीजिए जिस तरीके से मैंने किया है। उसके बाद आपको लेना है लहसुन। अगर आपका छोटी कली वाला लहसुन है तो चार से पाँच कली आप ले सकते हो, अगर मोटी कली वाला लहसुन है तो आप एक से दो कली भी ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने मोटी कली वाला लहसुन लिया और इसकी एक कली लेके इसके अंदर डाल दिया। ये मैंने इसके अंदर डाला है गुलाब जल। आपको गुलाब जल ही लेना है, आपको पानी नहीं लेना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। या फिर आप ले सकते हो दो से तीन चम्मच भर के दही। लेने के बाद इसे मैंने डाला है मिक्सी जार के अंदर और इसका मैंने बना लिया स्मूथ पेस्ट। पेस्ट बनाने के बाद आप चाहो तो इसे कॉटन के कपड़े में डाल के अच्छे से प्रेस करते हुए इसका जूस भी तैयार कर सकते हो। अगर आप कॉटन के कपड़े में नहीं करना चाहते तो जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, एक मोटी जाली वाली जो छलनी होती है वो आपके पास में अवेलेबल है, तो उसमें आप इसे डालिए और चम्मच की सहायता से प्रेस करते हुए इसका जूस एक बॉल के अंदर स्टोर करिए, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। ठीक है, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स ये रहेंगे ये रहेंगे कि मैम जो प्याज होती है ना इसकी स्मेल बहुत ही गंदी होती है और हमको बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती, तो हम क्या करें। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसमें से मतलब आपकी जो स्मेल है, जो आप इस पैक को अपने बालों में लगाओगे कि धोने के बाद जो स्मेल है वो नहीं निकलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, धोने के बाद निकल जाती है। क्योंकि अगर आप एक बार शैम्पू कर रहे हो ना उससे नहीं निकलती है, तो दोबारा से थोड़ा सा शैम्पू लेके उसे मग में घोल के और दोबारा से एक बार शैम्पू करिए, कंडीशनर करिए और धूप में थोड़ी देर बालों में बालों को सुखाइए, तो आप देखोगे जो आपके बालों की स्मेल है पूरी तरीके से गायब हो जाएगी। ठीक है ना, तो मैं भी ऐसा ही करती हूँ। तो यहाँ पे प्रेस करते हुए इसका जो जूस था ये पूरी तरीके से स्टोर हो चुका है। अब आप देख सकते हो एकदम फ्रेश जूस है, इसके अंदर कोई भी केमिकल मिलावट नहीं है। अब आपको करना क्या है, इसे और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए आपको इसमें डालना है कोकोनट ऑयल। अगर आपके पास में कोकोनट ऑयल नहीं है या फिर ये कोकोनट ऑयल आप अपने बालों में लगाना पसंद नहीं करते तो इसकी जगह आप इसमें कोई दूसरा ऑयल भी ले सकते हो जो आप अपने बालों में लगाना पसंद करते हो, लेकिन आपको इसमें ऑयल ज़रूर डालना है, जो कि आपके बालों में शाइन लाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, आपको अपने बेजान रूखे सूखे बालों से निजात दिलाएगा। और मैंने इसमें डाला है गुलाब जल। गुलाब जल उन्होंने मुझे इसलिए बोला था, मैं खुद भी बहुत सारी रेमेडीज़ में बना उसमें मतलब डाल के लगाती हूँ, क्योंकि उन्होंने बोला था अगर आपकी स्कैल्प में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ की प्रॉब्लम है या या फिर आपको बहुत ज़्यादा खुजली होती है तो इन सबसे छुटकारा दिलाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और जो ये सीज़न अभी चल रहा है इसमें बहुत ज़्यादा हमें चिपचिप टाइप में हो जाती है, जो हमारी स्कैल्प है वो भी काफ़ी ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है, तो आप इसमें दो से तीन चम्मच मुल्तानी मिट्टी भी ऐड कर सकते हो। लेकिन मैंने मुल्तानी मिट्टी तो नहीं डाली, अगर आप डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। तो देखिए इसे मैंने एक जो कीप होती है ना, किसी भी hair colour की आपके पास कीप हो, मैंने भी किसी से लेके रखी हुई है, इसे साफ़ करके रखा हुआ है। और जब भी मैं कोई भी ऐसी रेमेडी बनाती हूँ तो मैं इसी के अंदर डाल के लगाती हूँ, क्योंकि इसे लगाना बहुत ही आसान मुझे लगता है। तो मैंने क्या किया, ये जो Onion juice था इसे सारा लेके मैंने इसी के अंदर स्टोर कर दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ इसे लगाने का तरीका। सबसे पहले आप बालों को देखिए, जब भी आपको ऐसा लगे कि आपको अपने बालों को धोना है, आपको बालों में शैम्पू करना है, आपकी जो स्कैल्प है काफ़ी ज़्यादा ऑयली हो चुकी है, बहुत ज़्यादा आपको खुजली हो रही है और काफ़ी ज़्यादा डेंड्रफ डेंड्रफ की आपको प्रॉब्लम है, तो ये रेमेडी बनाकर जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, आप यकीन मानिए पंद्रह दिन भी कर लोगे ना तो पंद्रह दिन में जो आपकी स्कैल्प है एकदम से क्लीन हो जाएगी और आपकी Hair Growth जो रुकी हुई थी वो भी होना शुरू हो जाएगी। सबसे पहले आप क्या करें, हल्के हल्के हाथों से बालों को थोड़ा सा हाथों से ही कॉम्ब कर लीजिए, उन्हें सुलझा लीजिए, जिससे आगे आपको परेशानी ना हो। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा जो आपने Onion juice निकाला है इसे आप डालें, जैसे मैं डाल रही हूँ अपने बालों में, डालते हुए और पूरी मतलब आपकी जो स्कैल्प है ना, जो आपकी जड़ें हैं उनमें अच्छे से इसे लगा लीजिए। उसके बाद आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। मसाज आपको कम से कम पाँच मिनट के लिए ज़रूर करनी है, क्योंकि पाँच मिनट की मसाज आपकी आपकी स्कैल्प में अंदर तक जो ये Onion juice है ना वो पूरी तरीके से चला जाएगा। उसके बाद आपको एक तरीका और बताऊंगी, उसे आपको ज़रूर फॉलो करना है। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ है तो वो तुरंत निकलना शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा आपकी स्कैल्प में पपड़ी टाइप में जमी हुई है, आपको ऐसा लगता है कि इतना ज़्यादा डेंड्रफ जमा हुआ है कि ऐसा लगता है कि पपड़ी जैसी जमी हुई है, बहुत ही मोटा मोटा, तो वो भी पूरी तरीके से दो से तीन बार में ही निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो Onion juice था पहले तो मैंने इसे अपनी पूरी जड़ों में इस तरीके से लगा लिया। अब लगाने के बाद आपको हल्के हल्के हाथों से करनी है मसाज, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। और अभी मैंने पाँच दिन पहले अपनी थोड़ी सी हेयर ट्रिम भी की थी, क्योंकि ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो हमारे दो मुँहे बाल होते हैं वो निकल जाते हैं, साथ में हमारी Hair Growth जो Hair Growth जो रुक जाती है वो भी होने लगती है। और जो हमारे बाल हो जाते हैं ना, कहीं से थोड़े से बड़े हो जाते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा उनकी लेंथ हो जाती है, कहीं से थोड़े से शॉर्ट रहते हैं, तो वो एकदम एक जैसे लगते हैं और मतलब उनकी जो ग्रोथ है ना वो अच्छे से होने लगती है। तो देखिए जड़ों में आपको अच्छे से मसाज करनी है। जड़ों में मसाज करने का मतलब है जो आपका डेंड्रफ है ना वो पूरी तरीके से आपकी स्कैल्प से निकल जाएगा और आपकी जो स्कैल्प है, जो आपकी रूट है, एकदम से क्लीन हो जाएगी। तो यहाँ पे इस तरीके से मसाज करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको लेना है कॉम।
तो देखिए यहाँ पे आपको मोटी जो उसके दांत होते हैं ना, वो वाली कंघी आपको लेनी है, जैसे कि मैंने कॉम लिया मोटी दांत वाला। लेने के बाद अब आपको और मसाज करने के बाद ही करना है ये वाला स्टेप आपको आपको कॉम से इस तरीके से अपने बालों को सुलझा लेना है, जिससे आप अपने बालों को धोगे तो आपके बाल ज़्यादा नहीं टूटें और जो आपके जो आपकी मतलब जो स्कैल्प है ना, वो उसमें मतलब अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन हो। जब आपका ब्लड सर्कुलेशन तेज़ी से होगा तो ये जो हेयर पैक आपने लगाया है, Oniyan juice जो आपने लगाया है, ये भी जड़ों तक आपका पहुंचेगा। और अब आपको करना क्या है, अब आपको करना क्या है, सॉरी, अब आपको क्या करना है, अब आपको लेना है एकदम छोटी दांत वाली कंघी जो मैंने ली है। इसे लेने के बाद लास्ट में आपको इसी से अपने स्कैल्प में थोड़ा सा दबाते हुए आपको कंघी करनी है। अब देखिए ये आपको क्यों करनी है, जो मैंने मोटी दांत वाली कंघी ली थी उससे तो मैंने क्या किया था, अपने बालों को सुलझाया था, जिससे मैं अपने बालों को धोऊं तब मेरे बाल आपस में उलझे नहीं और अच्छे से धुल जाएं। उसके बाद मेरे जो बाल है ना एकदम से अच्छे हो जाएं। और इससे ये फ़ायदा आपको होगा कि जैसे आप छोटी दांत वाली कंघी से अपना कॉम करोगे तो आपका जो डेंड्रफ है ना, वो जो जमा हुआ है आपके स्कैल्प में, वो ऊपर निकलना शुरू हो जाएगा। और उसके एक घंटे के बाद आपको करना है शैम्पू, बालों को नेचुरल तरीके से आपको ड्राई करना है। और इसके साथ में डॉक्टर ने मुझे एक बात और बोली थी कि आप इस रेमेडी को बनाकर हफ्ते में तीन दिन ज़रूर लगाना, क्योंकि जब आप इसे तीन दिन लगाओगे तो आपकी जो रुकी हुई Hair Growth है वो भी होने लगेगी और जो आप मुझसे बोल रहे हो कि Medicine खा के जो आपका बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है वो भी कंट्रोल में रहेगा। तो दोस्तों मैं आपको सच बताऊँ ना, तीन दिन तो मैंने नहीं लगाया, लेकिन हाँ हफ्ते में दो दिन मैंने इस रेमेडी को बनाकर अपने बालों में ज़रूर लगाया और मुझे इसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिला। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना और रिजल्ट आपको कैसा मिला मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं कल। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके जाना। Bye bye, take care.